हेलो गाइस, गुड इवनिंग। आज का वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप पांच गलतियां करते हैं तो आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज नहीं होगा, क्योंकि यूट्यूब ने पहले से ही बोल रखा है ये आप पांच गलतियां आपको नहीं करनी है। लेकिन जब आप यूट्यूब चैनल तो बना लेते हैं लेकिन आप वो उनकी जो गाइडलाइन है वो आप देख नहीं पाते हैं। तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं क्या गलती नहीं करनी है, क्योंकि ये आप गलती करेंगे आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हो पाएगा। और एक चीज़ और, आपको वॉच टाइम इधर से ले लेते हैं क्योंकि आपको पता नहीं होता है, तो वॉच टाइम आप वेबसाइट से ले लिए, किसी ऐप से ले लिए, किसी ऐप से सब्सक्राइबर कंप्लीट कर लिए, एक हज़ार सब्सक्राइबर आपने कंप्लीट कर लिए। जब आपका चैनल मोनेटाइज के लिए जाता है, जब पता चलता है कि आपका चैनल मोनेटाइज नहीं हो पाएगा, आपने ये गलती की है। तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आपको क्या गलती नहीं करनी है। लेकिन आप गलती कर भी रहे हैं, जब चैनल मोनेटाइज के लिए भेजे तो क्या क्या सुधार लेना चाहिए जिससे आपके चैनल को monetization मिल जाए। तो पूरा वीडियो आप अंत तक देखिएगा और उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक कर दिए, आपसे रिक्वेस्ट है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि आपको अपने चैनल पे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और जो आप गलती कर रहे हो जब चैनल मोनेटाइज के लिए भेजो तो क्या क्या चीज़ें सुधारनी चाहिए। आप YouTube सबसे पहले पांच चीज़ें देखता है जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और YouTube ने पहले से ही कह रखा है कि ये पांच चीज़ें आपको सही करनी पड़ेंगी जब भी आप चैनल मोनेटाइज के लिए भेजते हैं। हम ये पांच चीज़ें चेक करते हैं और आपने ये पांच चीज़ें मेरे उस रूल के ऊपर खरे उतरे तो हम आपका चैनल monetization दे देंगे। सबसे नंबर एक की बात करते हैं। नंबर एक, यूट्यूब ये कहता है कि आपके जो मेन थीम क्या है चैनल की। मेन थीम का मतलब ये है कि आप एक तरीके की वीडियो डालिए। अब कहने का मतलब है कि आज आपने जैसे, अब थीम का मतलब ये है कि आप आपने जैसे एजुकेशनल वीडियो आज डाला, मैथ का वीडियो डाल दिया, कल ब्लॉगिंग का डाल दिया, परसों कुकिंग का डाल दिया, फिर टैग का डाल दिया, तो ये चीज़ होगी तो आपके चैनल पर monetization पर दिक्कत आएगी। तो आप गलती ना करें क्योंकि आप लोगों को यही पता नहीं होता और कुछ लोग तो ये मतलब ये गलती कर जाते हैं, व्यू के चक्कर में वो किसी का भी वीडियो उठाकर अपने उसमें डाल देते हैं, फिर इन फ्यूचर आपको दिक्कत आती है क्योंकि सब्सक्राइबर ज़्यादा हो जाते हैं, व्यू नहीं आते। ये भी हम आपको आगे बताएंगे। तो आपको अपने चैनल की जो आपका यूट्यूब चैनल उसकी थीम को ध्यान रखना होगा और आपको एक जैसे कंटेंट पर उसी तरीके के फोकस करना होगा, ठीक है। अब इसी से रिलेट करता है नंबर दो, आपका देखा जाता है सबसे ज़्यादा बिगेस्ट व्यू कौन में आए हैं, मतलब सबसे ज़्यादा व्यू किस वीडियो में आए हैं, वो चीज़ देखा जाता है कि आपने जो व्यू लिए वो कहाँ से लिए हैं, एक्सटर्नल सोर्स से लिए हैं या किसी और से लिए या खरीदे हैं, तो ये चीज़ आपकी चेक की जाती है। इससे क्या होता है कि यूट्यूब को ये तो पता लगे कि आपके जो व्यू आए हैं वो कहाँ से आए हैं, आपके ब्राउज फीचर से आए हैं, सजेशन से आए हैं, यूट्यूब सर्च से आए हैं। तो यूट्यूब ये कहता है इसी से आए हैं, मतलब ज़्यादा एक्सटर्नल सोर्स, जैसे आपके सौ व्यू आते हैं और उसमें से नब्बे व्यू एक्सटर्नल सोर्स से हैं और दस व्यू आपके यूट्यूब से हैं, तो भाई भूल जाओ आपका चैनल मोनेटाइज हो पाएगा, ठीक है। तो आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है, नहीं तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी, ठीक है। इसके बाद अब क्या होता है कि ये चीज़ें चेक कर ली, थीम आप ध्यान रखें, थीम, फिर सबसे ज़्यादा व्यू किस में आए हैं वो चेक किया जाता है। अब देखा जाता है सबसे पहले आपका जो नया वीडियो है, क्योंकि आपको उन्हें ये तो पता लगे कि आप किस तरीके की वीडियो को अपलोड कर रहे हैं, और वो उससे पहले आपका पुराना वीडियो देखते हैं कि आपने पहले क्या वीडियो बनाते, क्योंकि वो थीम को भी चेक करेंगे। आप थीम कैसे चेक करेंगे, पहले वो सबसे पुराना वीडियो देखेंगे जाके, और वो वीडियो देखेंगे जिसमें वॉच टाइम ज़्यादा होगा। ध्यान रखना, वो वीडियो सबसे पहले देखेंगे जो सबसे ज़्यादा वॉच टाइम आपको दिया होगा, तो वो देखेंगे वॉच टाइम कहाँ से लिया है, वो सारी चीज़ें आपको वो देखते हैं। जैसे आपने एक्सटर्नल सोर्स किसी से ख़रीदा या किसी ऐप से आपने इकट्ठा किया तो वो चीज़ आपको प्रॉब्लम करेगी। वो वीडियो फिर आपका नया वीडियो, तो दोनों को देखते हैं कि उस तरीके की सेम मैच हो रहा है या नहीं हो रहे हैं। तो ये चीज़ जब मैच नहीं होती तो वो समझ जाते हैं कि ये मतलब यूट्यूब पर सही से वीडियो अपलोड नहीं कर रहे। बस इन्हीं दो से वो डिसाइड कर देते हैं कि आपका मतलब आपके चैनल की थीम सही नहीं है, क्योंकि वो लास्ट का वीडियो देखेंगे, शुरू तो आपको बता, वो हाल बता देंगे हाँ अभी नहीं, और सारे वीडियो वो चेक कभी नहीं करते हैं। तो आप ये ध्यान रखें, या आप ये सोचें ये भी कर लेंगे ये भी कर लेंगे। अब बात करते हैं, आपका चौथा पॉइंट हो गया। अब बात करते हैं, अब ये तो हो गया नंबर चार, biggest professional of watch time. ये यूट्यूब ने खुद बोल रखा है कि अब हम आपका देखेंगे वॉच टाइम। अभी हमने आपको न्यू वीडियो और लास्ट वीडियो वाला बताया, तो वही चीज़ है चौथे नंबर पर। यही क्या होता है कि वो सबसे ज़्यादा ये देखता है कि वॉच टाइम आपके वीडियो में कौन में सबसे ज़्यादा आया। वो देखने के बाद वॉच टाइम वो ये देखता है कहाँ से आया है, किस जगह से आया, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इस जगह से आया, तो आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है। और ज़्यादातर अब हम शुरुआती यूट्यूबर होते हैं तो बहुत ज़्यादा दुख होता है, क्योंकि वो लोगों को ज़्यादा पता नहीं होता है कि वॉच टाइम और सब्सक्राइबर कैसे करने हैं। वो लोगों को शुरुआत में ये भी पता नहीं होता है सब फॉर सब क्या होता है, तो उन्हें ज़्यादा प्रॉब्लम आ जाती है। तो आप ये वीडियो देख लेती तो आप ये गलती कभी मत करना। वो बोले सब फॉर सब करें, कभी मत करना, चैनल फ्रीज हो जाएगा। और आप वो दूसरे तरीके के पता नहीं सब फॉर सब को और अलग अलग तरीके से बोलते हैं, तो आपको ऐसे समझ लो कोई भी आपका चैनल सब्सक्राइब कर रहा, आप उनका कर रहे, वो समझ लो बेकार है, आपका वीडियो वो वॉच टाइम नहीं करेगा। तो सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका व्यू और वॉच टाइम, वो वही नहीं आ रहे, सब्सक्राइबर काउंटिंग हो जाएंगी तो उससे फ़ायदा क्या है। अब यूट्यूब इतना चालाक हो गया कि जब आप कोई अपडेट नहीं होता है, जो आपके सब्सक्राइबर हैं वो ऑटोमेटिक हटा देता है, मेरे भी हटते रहते हैं, तो आप फिर परेशान होंगे। तो आप ये गलती कभी ना करें, ऐसे कोई भी चैनल पर ना फंसे जिसमें वो ये बोलता है तो समझ लो ये उल्लू बना रहा है आपको क्या कि आप इस ऐप से इंस्टॉल करें, यहाँ सर एक हज़ार सब्सक्राइबर पूरे कर लें। तो आपको ये गलती नहीं करनी, आपको लॉन्ग टर्म तक आपने यूट्यूब पर काम करना है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चीज़ आप इसलिए बता रहे हैं क्योंकि मेरे साथ हुआ, हम फंस चुके हैं और हमने रुपए भी दी, क्योंकि शुरुआत हमें पता ही नहीं था, लेकिन वो चीज़ हम आपके साथ नहीं होना देने चाहते, इसलिए हम आपको बता रहे हैं। ठीक है, नंबर पाँच की बात करते हैं, video meta data. Video meta data इतना इंपॉर्टेंट है, इसी से और डिसाइड होता है, लास्ट टर्म है तो इसी से सारी चीज़ें डिसाइड होती हैं आपका चैनल मोनेटाइज होगा या नहीं होगा। तो आपको ये पांच चीज़ें, ये गलती कोई भी करते हो, अभी चार ही बताई, इसमें से कोई भी गलती करते हो आप इनको सुधार लें। ठीक है, और लास्ट में बताएंगे आप जब monetization के लिए भेज रहे हैं तो कब सुधारना चाहिए। देखिए इसमें वीडियो मेटा डाटा में आपका क्या क्या आ जाता है, टाइटल, डिस्क्रिप्शन, टैग और हैशटैग और थंबनेल, ये पांच चीज़ें आ जाती हैं। तो सबसे पहले अब इनका मतलब ये क्यों, हम तो अपनी मर्जी डालेंगे इसका। देखिए इसका ये रूल ये होता है कि आपने बड़े क्रिएटर का अपने चैनल अपने टाइटल पर नाम डाला, इससे क्या होता है व्यू मिलते हैं।
आपने डाल दिया और उस वीडियो में आपने कुछ भी नहीं बोला तो मिसिंग डाटा बोला जाता है। जब मिसिंग करोगे तो भाई यूट्यूब को पता लगेगा तो वो आपके चैनल को monetization नहीं देगा। तो ये चीज़ है कि टाइटल डिस्क्रिप्शन टैग में ऐसा कुछ नहीं लिखना है जो आपने वीडियो में बोला नहीं और वो चीज़ आप लिख रहे हो। बड़े बड़े यूट्यूबरों का नाम उसमें लिख रहे हैं तो टाइटल टैग इसमें वो चेक करते हैं। जब बाद में आप मोनेटाइज हो जाए उसके बाद लिखिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन चैनल मोनेटाइज के लिए जा रहा तब आपको नहीं लिखना, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद आपका थंबनेल देखा जाता है। आप थंबनेल, इसका ये मतलब नहीं खराब सही, उससे उससे कोई मतलब नहीं, आप कैसा भी थंबनेल बनाते हैं, लेकिन किसी का डाउनलोड करके अपने थंबनेल नहीं लगाना है। दूसरा, किसी की फ़ोटो अपने थंबनेल में यूज नहीं करनी है, ये इंपॉर्टेंट वो चेक करता है। तो ये चीज़ें आप इस पर खरे उतरते हैं तो आपको वो चैनल मोनेटाइज दे देगा 1 से 2 दिन में। और आपने कुछ भी गलती इसके अलावा 5 के इन टर्म पॉलिसी के अलावा आपने कुछ भी गलती की है तो आपके चैनल को वो पेंडिंग में रखेगा 15 से 20 दिन, फिर उसके बाद वो देखेगा monetization देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आपको क्या गलती नहीं करनी है और आपको अपने चैनल मोनेटाइज कराना है तो आपको सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ये 5 चीज़ें आपको ध्यान रखनी होंगी और ये गलती कभी भी नहीं करना अपने चैनल पर। अब बात करते हैं कि ये गलती कर भी दी तो आप क्या करें, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। देखिए आपने ये गलती कर दी तो कोई दिक्कत नहीं, जब भी आप चैनल मोनेटाइज के लिए भेजते हैं तो ये सारी चीज़ें आप सुधार लें। जैसे आपने थंबनेल में किसी और की फ़ोटो लगाई तो उसको सुधार दें, टाइटल में किसी का नाम लिखा है, बड़े थंबनेल मतलब बड़े चैनल कोई क्रिएटर है तो उसको भी सुधार लें। वॉच टाइम को तो भाई वो तो देख नहीं सकते, और बस इस इतना बच के रहें जी, वॉच टाइम आप उधर उधर से ले रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जिस वीडियो में सबसे ज़्यादा व्यू आए तो वो वॉच टाइम आपको बाहर से ना मिला हो। तो बस यही था। तो आपका चैनल मोनेटाइज फ्री आपको प्रोवाइड मतलब फ्री हो जाएगा और उसमें कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। और ये चीज़ याद रखें, आप किसी का वीडियो भी ना डालें, नहीं तो आपका चैनल मोनेटाइज रिकंटेंट यूज भी आता है, तो इससे भी बच के। ये कब आता है, जब आप ही अपने वीडियो 2 बार 3 बार अपलोड करेंगे, ये किससे हो जाता है, किसी का और वीडियो यूट्यूब पर पहले से ही पड़ा है और आप वो वीडियो डालें तो री-, रीयूज कॉन्टेंट देखने को मिलता है। तो ये था। तो आपको अपने ओरिजिनल वीडियो कैमरा से शूट करके अपलोड करके एडिटिंग करके अपलोड करना है, तो आपको कभी भी ये चीज़ें देखने को नहीं मिलेंगी। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं, और उससे पहले अभी तक आपने ASHIF ALI TECH को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी एंड स्क्रीन में आपको 2 वीडियो देखेंगे, आप एजुकेशनल वीडियो बनाना चाहते हैं तो आप जरूर इन वीडियो को देखिए जाके, और हमने इसमें प्रॉपर वीडियो बताया किस तरीके से वीडियो बना सकते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया उसके लिए thank you, धन्यवाद, जय हिंद।